मा वैशन देविस जूड़ी सभी जानकारियां सबसे पहले पाने के लिए सबस्क्राइब करिए ट्रेन एडर को और साथ इस बेल आइकन को दबाईए ताकि आपको मिल सके मा वैशन देविस जूड़ी सभी जानकारियां सबसे पहले जै माता दी सबसे पहले तो आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है एक नए प्यारे से वीडियो में मिरे नाम है आयूश और आप देख रहे हैं आपका प्यारा चैनल ट्रेन राइडर फिलाल मैं मौझूद हूं कट्रा में और अगर आप आगामी दिनों में श्री माता वैश बहुत सारे भक्तों के मन में काफी डाउट चल रहा है और उनने बहुत सारे एसी वीडियो भी यूट्यूब पर देख रखे होंगी देखिए मैंने आपको पहले भी इन्फॉर्मेशन शेयर कि थी और अभी भी आपको मैं यही जानकारी दूंगा कि अगर आप आगामी द वैक्सीन की सिंगल डोज लगी है या फिर आपने वैक्सीन की कोई भी डोज नहीं लगवाई है फिर तो आपको अपना कोरोना टेस्ट करना होगा या तो आप अपने घर से अपना कोरोना का रैपिट या आटी पीस्यार रिपोर्ट 72 घंटे से पुरानी लेकर आ सकते हैं स 30 साथ अगर अपने घर से टेस्ट नहीं करा सकते हैं तो आप यहां पर आकर कटरा रेल विश्टेशन जम्बू रेल विश्टेशन एज वेल एस उद्धम पुर रेल विश्टेशन पर अपना कोरोना टेस्ट करा सकते हैं जिसकी रिपोर्ट Hardly एक से आदे घंटे में आप पर्मिशन दे दी गई, तो जैसा कि आपने बड़े ध्यान से छोड़े से वीडियो क्लिप को देखा है, जो मैंने रेलवेग स्टेशन पर शूट किया है, और इसमें पूरी तरीके से आप आराम से आ सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, मैंने आपको पहले भी बताया, अब वहीं बात करेंगर भवन की, तो जैसे जैसे आप भवन की और प्रिस्थान करेंगे, आपको हल्की हल्की ठंड लगने लगेगी, इसलिए मेरी आप सबसे एक सजेशन रहेगी, कि आप अपने साथ अपना गरम कपड़ा लेकर आईए, आप जैकेट भी लेकर आ सकते हैं, स् इससे आप पूरी तरीके से प्रोटेक्ट रहेंगे, अगर बात करें यात्रा की, तो फिलाल इस टाइम जो डेट है, वो आज का डेट लगबग 5 नवंबर 2021 है, और इस डेट पर मैंने नोटिस किया है, कि कट्रा में तो हल्की फल्की भीड़बार देखने को मिली है, यानि संख्या बहुत जदा नहीं है, वहीं अगर हम बात करें, तो मुझे जान तक लगता है कि 20,000 से लेके 25,000 तक इस समय संख्या बनी हुई है, फिलाल मैं जो देख रहा हूँ, वो हर प्रकार की सुवधा है, चाहे जंबू से कट्रा का बस सर्विस हो, या फिर शाइन बोड की भवन्स हो, भोजनालेज हो, यह सब कुछ खुले हुए है, कट्रा में दुकानों की बात की जाए, तो पूरी दुकाने लगभग खुली ही है, और होटल्स वैटल्स भी सब खुल चुके हैं, तो आप अगर यात्रा का प्लान कर रहे हैं, बिल्कुल आपा सकते हैं, कोई भ बात करें सुवधाओं की, तो देखें, स्ट्रीम आता है, वैश्नोदेवी श्राइन बुड़ द्वारा, हलिकॉप्टर की सुवधाएं पूरी तरीके से मिल रही है, अभी हलिकॉप्टर चल रहा था, और बात करें, घोड़ा पिट्टू पाल की या रूपवे की, तो यह अगर आप आ रहे हैं, तो रेंकोड रख लीजेगा, कहीं अगर बारिश होगा, तो आप उससे बच जाएंगे, यात्रा परची की बात करें, तो यात्रा पंजिकरन काउंटर खुला हुआ है, लेकिन रात दस बजे तक खुला रहता है, तो आप अगर रात में यात्रा करन होने वाले हैं, या फिर आप यात्रा पंजिकरन काउंटर पर नहीं जाना चाहते हैं, तो आप अपना ऑनलाइन यात्रा परची लेकर आ सकते हैं, मैं फिलाल यात्रा पर आ चुका हूँ, और मैंने अपना सब कुछ ऑनलाइन ही बुक किया है, क्योंकि मैं जान रहा हूँ क यहां आने के बाद मुझे भीड़ का सामना करना पड़ सकता है हो सकता है कुछ ना मिले ability खतम हो जाए तो इससे बेटर रहेगा कि आप सारी booking जो है पो अपने साथ घर बैटे online ही कर लीजे जो website है वो www.maavashnudevi.org जिस पे आप जाके अपनी online सारी booking कर सकते हैं आने वाले टाइम में मैं पूरा ट्राइ करूँगा कि कल आपको भवन से लाइव दर्शन कराऊ इसी YouTube चैनल पर साथ इसाथ Instagram के पेज पर जिसका नाम train rider है YouTube चैनल का नाम भी train rider है और Facebook पेज पर भी जो हमारा पेज है वो भी लगभग train rider के नाम से है उसे मैंने रखा है मावashnudevi डेली यात्रा अपडेट TR family अगर बात करें और भी कोई नई जानकारी कि तो फिलाल सब कुछ नॉर्मल वेव में है यात्रा सुचारू रूप से चल रहा है कोई दिक्कत परशानी नहीं है हाँ इस चीज का खास ख्याल रखेगा कि गरम कपड़ा आप जरूर से लेकर आएगा पैकिंग अच्छे से करकर ले आएगा बच्चे बुजर्ग को लेकर आ रहे हैं तो उनका खास ख्याल रखेगा चली अब मैं अपनी बातों को यही पर समाप्त करता हूँ और आप सबसे हाँ जोड़ कर एक ही निवेदन करूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दूसरे भक्तों तक शेयर नहीं किया है कल यातरा की शुरुवात हम करेंगे और यातरा की शुरुवात जैसे-जैसे हम करेंगे तो हम आपको अपडेट देते चलेंगे इन फ्यूचर अगर आप कोई और अपडेटेड जानकारिया या किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तराने के मर्जी है तो चलिए अब मुझे देजिये इजाज़त फिर मुलूँगा मैं किसी नेक्स्ट वीडियो में आप देख रहे थे आपका प्यारा चैनल ट्रेंड डैडर मैं था आयूश गाडब्लेस यू आल जै हिंद जै माता दी